ही फ्रेंड्स मैं स्वान दुबे और आप देख रहा है लान इंग वे श्वाना आज हम दोग एक और नहीं और मज़ेदार कहानी सुनने वाले हैं जिसका नाम है समय का चोर तो फ्रेंड्स चलिए इस मुझेदार कहानी का मज़ा लेते हैं एक समय की बात है एक देश का एक राजा था उसका नाम था राजा इंडर वर्मा उसके राज्य में एक जौनी नाम का लड़का था वो समय का मूल्य नहीं जानता था एक बार की बात है उसकी माँ ने उसे बाजार जाने को कहा और बोला कि तुम बाजा से एक किलो मैदा ले आओ पर वो नहीं लाया फिर एक घंट बाद उसकी माँ ने उसे दोबारा यही बात कही फिर वो उठके जब बाजार गया तब तक सारा मैदा बिक चुका था वो आके अपनी माता को ये बात बोला और माता ने कहा कि इसलिए मैं तुम्हें बोलती हूँ कि तुम कभी समय वेस्ट मत किया करो पर जोनी का इस बात में कोई असर नहीं हुआ वो बार बार समय वेस्ट करता इसलिए वो हर दिन स्कूल लेट पहुचता था और उसे रोज अपनी टीचर से मार पड़ती थी एक बार उसे एक गाना गानी की मतलब सिंगिंग कॉम्पिटिशन में एक फरस्ट पोजीशन मिली थी उसे एक पुरुसकार दिया जा रहा था पर वो वहाँ फिर से अगली दिन पहुचा और तब तक वहाँ वो गाना गाने के कॉम्पिटिशन का कैंप चला गया था और वहाँ एक सरकस का टेंट लग गया था फिर जानी को समझ में आ गया कि हमें कभी भी समय का चोर नहीं बनना चाहिए तो फ्रेंट्स ये थी मेरी आज की कहानी अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीज़ेगा शेयर कीज़ेगा चैनल सबस्राइब कीज़ेगा और बेल आइकान को प्रेस कीज़ेगा जैसे आपको नोटिफिकेशन्स मिल जाएंगे कि मेरा एक और नेया विडियो आए है और सब तक के लिए टेक केर और बाई बाई बाई